अब विडियो में आपको टॉप थ्री वेबसाइट के बारें बताऊंगा जिसकी है लग से आप अपने फोटो का बैकगराउंड रिमूफ कर सकते हैं हम फोटो का बैकगराउंड रिमूफ तब करते हैं जब हमें अपना थमनेल, लोगो, बैनर या किसी चीज़ के लिए बैकगराउंड रिमूफ फोटो चाहिए होता है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको टॉप थ्री वेबसाइट के बारें बताऊंगा जिससे आप आसानी से फुल एच्टी में अपना बैकगराउंड रिमूफ कर सकते हैं अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जो सब्सक्राइब कर लें और बेल आकन में प्रेस करें कि आप सबको ऐसी वीडियो मिलती रहे और मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा कि आप फोटो का बैकगराउंड रिमूफ करने के लिए कौन से एप या वेबसाइट का यूज करते हैं तो वीडियो शुरू करते हैं तो फर्स्ट वेबसाइट है रिमूफ डॉट बीजी इस वेबसाइट में आने के बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉड डाउन करना है और यहाँ पर आपको अप्लोड इमेज को अप्शन मिलता होगा उससे यहाँ पर लिखा हुआ जर्श्ट पीचर इट यहाँ पर कोई भी पीचर करना है और आप उसका बैग्रांड रिमूफ कर सकते हैं फाइट सेकेंड में जीरो क्लिक तो यहाँ पर आपको अप्लोड इमेज पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैंने एक फोड़ इमेज डाउ चुका है और इसका जो background है वो पूरा remove हो चुका है आपको यहाँ पर download option जो पहला option है उसके बाद यहाँ पर downloading file और मेरा यह download हो चुका है आप इसे कहीं भी use कर सकते हैं तो दूसरा जो website है उसका नाम है stickermule.com उसके बाद end slash in trace उसके बाद यहाँ पर आप जब website में आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं background removal उसके बाद यहाँ पर add colors and images आप images में add color कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर तो हम upload photo पर click करेंगे upload photo पर click करने के बाद यहाँ पर आपको अपना images है जो आप gallery में या कहीं भी है उसको आपको click करने है उसके बाद आपको done पर click कर देना done पर click करने बाद यहाँ पर आपको uploading file का option देखने को मिलेगा उसका processing file उसके बाद यहाँ पर आए preparing your design और उसके बाद देख सकते हैं जो image है उसका png image आ चुका है उसके बाद आपको यहाँ पर download को option मिलता होगा उस पर आपको click करना है अगर आपको दूसरा image add करना है तो आपको add new photo पर click करके आप दूसरा image add कर सकते हैं और यहाँ से आप अपना दूसरा image भी आप यहाँ से ले सकते हैं उसका background या पीछे जो background है वो लगा सकते हैं तो उसके बाद आपको download का option मिलेगा उस पर click करना है और यहाँ पर आपको download full image पर click करना है और यहाँ पर मेरा जो image है वो download हो चुका है और gallery में यह save हो चुका है जो तीसरा website है उसका नाम है slazer.com जब यह website पर आएंगे तो यहाँ पर लिखा हुए इसका preview दिया हुए कि ऐसा image उसके बाद image का background रिमूव होने के बाद ऐसा हो गया है उसके बाद आपको यहाँ पर upload image का option दिखता होगो उस पर आपको click करना है उसको आपको यहाँ पर upload image पर click करना है और आप इस interface में redirect हो जाएंगे और आपका जो image है उस पर click करना है और आपको done पर click कर देना है यहाँ पर आप देख सकते है original image और यहाँ पर जो इमेज का background रिमूव होने के बाद यहाँ इमेज आ चुका है यहाँ बहुत HD में है और यहाँ से आप download और edit image इस पर click करके आप इसे edit भी कर सकते है एडिट HD image और यहाँ पर आगर आपको HD में यहाँ इमेज को download करना है तो आपको one credit देना पड़ेगा sign up and get two credit free मतलब आप अगर sign up करेंगे तो आपको दो credit free में मिल जाएगा तो आप इसे HD में download कर सकते हैं यहाँ पर मैं download पर click करने आपको और download preview image और उसके बाद यह जो image है वह आपके gallery में download हो जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे like और share करना मत भूलिएगा तो अब मुझे इजाज़त दीजिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ अब है रहे हैं अब पर लाजे हैं घ्री है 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 तो पर दो पर लाजे में दो यहाँ